फिल्म adipurush को काफी क्रिटिसिज्म झेलने को मिला है। फिल्म में जो मॉडर्न रामायण दिखाने की कोशिश की है उसकी बुराई हुई, वीएफएक्स खराब कहा गया और राइटिंग को भी काफ़ी बुरा कहा गया। लोग काफ़ी नाराज़ थे कि जिस तरह के डायलॉग्स हनुमान जी और रावण को दिए गए हैं वो डायलॉग्स बेहद डिसरिस्पेक्ट वाले थे और लोगों ने इस फिल्म को ही boycott कर दिया। adipurush जिस फिल्म से मेकर्स सोच रहे थे कि करोड़ों बना लेंगे, उस फिल्म से उन्हें करोड़ों का नुकसान हुआ है और ये नुकसान सिर्फ पैसों के रूप में ही नहीं बल्कि इज्जत के रूप में भी हुआ है। फिल्म इंडस्ट्री एक ऐसी जगह है जहां अगर आपका काम चलता है तो फिर आपका नाम बन जाता है और सभी लोग आपके साथ काम करना चाहते हैं। लेकिन आपसे एक गलती हुई और आपके साथ कोई भी काम नहीं करेगा, आपके सगे भी अपने से दूर हो जाएंगे। शायद ऐसा ही कुछ हुआ है राइटर मनोज मुंतशिर के साथ, जिन्होंने adipurush के डायलॉग्स लिखे, जिन्हें काफी बैकलैश झेलना पड़ा। उन्होंने अब फाइनली माफी मांगी है। अब तक मनोज मुंतशिर अपने डायलॉग्स को सपोर्ट कर रहे थे और डिफेंड कर रहे थे, ये कहते हुए कि जो हनुमान जी के डायलॉग्स हैं वो हमने सुने हैं, हमारे मोहल्ले में जब पंडित राम कथा कहने आते थे वो ऐसे ही सुनाते थे, जो डायलॉग्स है वो सही है। इनफैक्ट उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि हनुमान जी जो हैं वो भगवान नहीं है, वो तो भक्त थे, हमने उन्हें भगवान बना दिया। इससे भी उन्हें काफ़ी क्रिटिसिज्म झेलना पड़ा है। अब मनोज मुंतशिर को पता चला है कि शायद उनसे बड़ी गलती हो गई है, यही कारण है कि उन्होंने माफ़ी मांगी है। उन्होंने पब्लिकली माफ़ीनामा जारी किया है अपने सोशल मीडिया हैंडल से। मनोज मुंतशिर ने आज लिखा, मैं स्वीकार करता हूं फिल्म adipurush से जन भावनाओं को ठेस पहुंची है। आप सभी लोगों से मैं हाथ जोड़कर बिना शर्त माफी मांगता हूं और भगवान मुझे भारत देश और सनातन धर्म की रक्षा करने की शक्ति दे। कुछ इस तरीके से आज मनोज मुंतशिर ने माफीनामा जारी किया है। उन्हें अपनी गलती का एहसास है और इसी के साथ उन्होंने कोशिश की है कि इतने लंबे समय से जो क्रिटिसिज्म वो झेल रहे हैं उसमें अब बदलाव आएगा और लोग उन्हें माफ कर देंगे। वेल we hope कि मनोज मुंतशिर की इस गलती को माफ करते हुए लोग उनके पिछले कामों को देखें और उन्हें एक बार फिर से अपनाएं, क्योंकि adipurush फिल्म को लेकर जो बिगाड़ हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ डायलॉग्स की वजह से नहीं हुआ है। उसके लिए अकेले मनोज मुंतशिर ही जिम्मेदार नहीं है, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर भी उतने ही जिम्मेदार हैं। सबसे बड़ी बात, फिल्म को सोशल मीडिया पर या मीडिया के अंदर सिर्फ और सिर्फ मनोज मुंतशिर ही डिफेंड करते नजर आए। बात करें फिल्म के डायरेक्टर ओम राउत की, तो ना वो कभी सामने आए और ना ही उन्होंने माफी मांगी और ना ही इस फिल्म के प्रोड्यूसर टी सीरीज उनकी तरफ से कोई स्टेटमेंट आया है।